क्या YouTube algorithm दर्शकों के लिए लंबी वीडियो ज्यादा चुनता है? क्या लोगों को दो मिनिट की शॉट फिल्म के मुकाबले घंटों लंबे पॉड का ज्यादा आसानी से दिखते हैं? आईए आज वीडियो की अवधी के बारे में बात करते हैं और जानते ही कि यह YouTube के खोज और सुझाव देने से जुड़े सिस्टम से कैसे संबंदित है? YouTube के खोज और सुझाव देने से जुड़ा सिस्टम प्रतियक दर्शक को वह देखने में मदद करने का प्रयास करता है जो वह देखना चाहते है इसका मतलब है कि YouTube का सिस्टम उन वीडियो के सुझाव दिखाएंगे जिन में लोगों के दिल्चस्पी होगी और जिन्हें देखकर उन्हें संतुष्टी मिलेगी यहां सुनते हुए इशारद आपको लगता है कि मुझे तो यहां पहले से हैं पताता अल्गरिदम लंबे वीडियो को पुरस्कृत करता है क्योंकि उन्हें देखकर लोगों को ज्यादा सुनतुष्टी मिलती है और तबी वे वीडियो को ज्यादा देर तक देखेंगे पॉड्कास्ट कम अवदी के वीडियो से ज्यादा दिखाई देंगे लेकिन ऐसा नहीं है यदि ऐसा होता तो म्यूजिक वीडियो को लाको या कभी-कभी को रोडो व्यूस नहीं मिलते आपको हिट एनिमेटेद वीडियो को भी नहीं दिखते YouTube का खोच और सुजाव सीजुड़ा सिस्टम सैंक्डो बातों को ध्यान में रखकर किसी वीडियो को रेंक करता है इसमें किसी वीडियो को एबरेज कितनी देर तक देखा गया और average उसको कितनी प्रतशित हिसा देखा गया, दोनों पैमानों को शामिल किया जाता है आपको बेवज़ा अपनी वीडियो की अवदी को बढ़ाना नहीं चाहिए हमने कुछ creators को ऐसे करते हुए देखा है और यहाँ अकसर उनके वीडियो के performance पर नुकसान होता है याद रखे, अगर आप दिलचस्प वीडियो नहीं बनाते तो दर्शक आपकी वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, जो अच्छा संकित नहीं है अगर आपको 10 मिनिट का वीडियो बनाने के बज़े, 20 मिनिट का एक बहतरीन वीडियो बनाने का मौका मिल जाए और लोगों को और ज्यादा शांदार लगे, तो क्या इस 20 मिनिट के वीडियो को ज्यादा एक्सपोजर मिलेगा? हाँ, ऐसा हो सकता है, क्योंकि शायद वो 20 मिनिट वाले वीडियो लोगों को ज्यादा दिलचस्प लगे 10 मिनिट वाले वीडियो के दर्शक उस वीडियो के बाद कोई और वीडियो देख सकते हैं जो उनके लिए संतोश होगा यह भी हो सकता है कि वे YouTube ही बंद करें लेकिन हम जानते हैं कि किसी वीडियो को कितनी देर तक देखा जाता है संतोश्टी का अनुमान लगाने का एक तरीका है इसलिए अब हम सर्वे करवा कर यह जानने की कोशिच कर रहे हैं कि लोग कितने संतोश्ट है जो आपने शायद देखा होगा इन सवे में रैंडम तोर पर लोगों किसी वीडियो को देखने के बाद उनके अनुभव को रेटिंग के जरीए बताने को कहा जाता है इससे हम यह समझने में मदद मिलती है कि किस तरह की वीडियो देखने से आपका समय बरबाद हुआ और किस से देखर आपको संतुष्टी मिली Creators के तौर पर आपको क्या करना चाहिए वीडियो की अवदी के बारे में ज्यादा न सूचे जैसे कहा जाता है आपके वीडियो की अवदी content की मताबिक होनी चाहिए अगर content से जूरी बात दो मिनिट में कहा जा सकता है तो सिर्फ दो मिनिट वाली वीडियो बनाईए हाला कि अगर किसी बात को समझाने के लिए 20 मिनिट लगते हैं तो 20 मिनिट के वीडियो ही बनाईए अगर आपके दर्शक उस वीडियो को देखना पसंद करते हैं तो खोच और सुझाव देने इसी जुराई सिस्टम दूसरों तक आपके यह वीडियो पहुंचाने का काम करेगा हमें उमीद है कि इससे आपको मदद मिलेगी YouTube कैसे काम करता है और अपनी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के तरीके के बारे में जाने के लिए YouTube Creators India चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद